दोस्तों, वेस्ट इंडीज के खिलाफ टीम इंडिया में चार साल बाद एंट्री मारने जा रहा है ये घातक बल्लेबाज। तो कौन है वो घातक बल्लेबाज, बताने वाले हैं इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन तो इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों, भारतीय टीम इस समय वेस्ट इंडीज के खिलाफ मैचेस खेलने वाली है अपने ही घर पर, क्योंकि साउथ अफ्रीका में मिली हार का बदला भारतीय टीम वेस्ट इंडीज से ले सकती है और लड़खड़ाई हुई टीम जो है भारतीय टीम की उसको भी सही करना चाहेगी। बात करें सीरीज की तो इसमें तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी मुकाबले खेलने जाने वाले हैं। पहला वनडे मुकाबला छह तारीख को खेला जाएगा भारतीय समय अनुसार एक बजे से, दूसरा वनडे मुकाबला नौ तारीख को भारतीय समय अनुसार एक बजे से, तीसरा वनडे मुकाबला ग्यारह तारीख को एक बजे से खेला जाएगा। तीनों वनडे मुकाबले नरेंद्र मोदी क्रिकेट स्टेडियम अहमदाबाद में खेले जाने वाले हैं। इन तीनों मुकाबलों के बाद भारतीय टीम को टी ट्वेंटी आई श्रृंखला भी खेलने जानी है, जहां पर उसका पहला मुकाबला सोलह तारीख से होगा, दूसरा मुकाबला अठारह तारीख से और तीसरा मुकाबला बीस तारीख से खेला जाएगा। भारतीय समय अनुसार ये तीनों मुकाबले सात बजे से ईडन गार्डन कोलकाता में खेले जाने वाले हैं। अब बात करते हैं कौन से खिलाड़ी की वापसी हो रही है। दरअसल दोस्तों, भारतीय टीम इस समय मिडिल ऑर्डर में काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रही है, लेकिन अब मिडिल ऑर्डर की पूरी कमी पूरी कर सकते हैं। जिस खिलाड़ी की हम बात कर रहे हैं उनका नाम है Manish Pandey. Manish Pandey एक समय था जो भारतीय टीम के बेहतरीन बल्लेबाज हुआ करते थे और भारतीय टीम के सबसे कोर बल्लेबाजों में से एक थे, लेकिन एक समय आया जब Manish Pandey को टीम से ड्रॉप कर दिया गया और नए नए खिलाड़ी आते गए और Manish Pandey को कभी याद नहीं किया गया। लेकिन अब माना जा रहा है कि वेस्टइंडीज दौरे पर Manish Pandey की एंट्री हो सकती है, क्योंकि Manish Pandey एक घातक बल्लेबाज है और मिडिल ऑर्डर में काफी अच्छी बल्लेबाजी कर सकते हैं। दोस्तों, चार साल हो गए हैं इनको टीम में वापसी नहीं मिली है और अब वापसी हो सकती है जब रोहित शर्मा कप्तान बन रहे हैं। आपके हिसाब से क्या ऐसा होना चाहिए? हमें अपनी राय नीचे comment में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।